अगर आप भी इंस्टाग्राम का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपका आईडी बनाना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बिना इंस्टाग्राम का आईडी बनाए आप रील देख भी नहीं सकते हैं और किसी को रील भेज भी नहीं सकते हैं और ख़ुद भी इंस्टाग्राम पर कुछ भी नहीं डाल सकते हैं। इसीलिए इंस्टाग्राम का आईडी बनाना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको नहीं मालूम है इंस्टाग्राम का एक नया अकाउंट या फिर एक नया आईडी कैसे बनाया जाता है तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप इसी के बारे में सिखाने वाला हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इंस्टाग्राम का एक नया आईडी बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको इंस्टाग्राम डाउनलोड कर लेना है गूगल प्ले स्टोर से। डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। यहाँ पे पहली बार आप इंस्टाग्राम को ओपन करते हैं, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे एक नया अकाउंट बनाने के लिए नीचे के साइड में जो आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है क्रिएट न्यू अकाउंट, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर जैसे आप क्लिक कर लेते हैं, यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएगा। पहला ऑप्शन है कंटिन्यू विथ फेसबुक और दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे क्रिएट अकाउंट मैनुअली। पहला वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आप और आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर पहले से फेसबुक अकाउंट लॉगिन है तो आपका फेसबुक से आपका इंस्टाग्राम बहुत ही आसानी से बन जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको सिर्फ इंस्टाग्राम का एक नया आईडी बनाना है तो यहाँ पे सिंपली क्रिएट अकाउंट मैनुअली पर क्लिक कर दीजिए। मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पर आने के बाद आपका मोबाइल नंबर डालने के लिए बोला जाएगा। अगर आप अपना instagram id email ID से बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे नीचे के साइड में ऑप्शन है sign up with email address, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आने के बाद आपका ईमेल आईडी डालने के लिए बोला जाएगा। यहाँ पे सिंपली हम अपना ईमेल आईडी डाल देते हैं। ईमेल आईडी डालने के बाद नीचे के साइड में जो आपको नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको एक नया पासवर्ड बनाने के लिए बोला जाएगा। इंस्टाग्राम का जो भी आप पासवर्ड बनाना चाहते हैं छह अंक का, यहाँ पे आपको एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना लेना है। तो यहाँ पे एक नया पासवर्ड मैंने बना लिया। अब आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप अपना लॉगिन इन्फो सेव करना चाहते हैं। सिंपली यहाँ पे हम जो है सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ पूछा जाएगा, आपका जन्मदिन पूछा जाएगा। तो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ हम डाल लेते हैं एक जनवरी, कुछ इस प्रकार से आप अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर सकते हैं, एक जनवरी दो हज़ार एक या फिर उन्नीस सौ अंठानवे हम यहाँ पे डाल देते हैं। और यहाँ पे आप अपने हिसाब से सही सही डाल दीजिएगा। उसके बाद आपको सेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपका नाम पूछा जाएगा, कौन सा नाम से आप इंस्टाग्राम का आईडी बनाना चाहते हैं। सिंपली हम यहाँ पे डाल देते हैं आदिल और यहाँ पे सिंपली हम डाल देते हैं खान। आप अपने हिसाब से कुछ भी आप अपना नाम दे सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे यूज़र नेम खुद ब खुद ले लेगा आपका ईमेल आईडी के थ्रू। और यहाँ पे जो है आप अपने हिसाब से भी यूज़र नेम ले सकते हैं, लेकिन आप अपने हिसाब से लीजिएगा तो ये खाली नहीं होगा, इसलिए जो यहाँ पे लेता है इसको जो है रहने दीजिए। अब आपको सिंपली नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। नीचे के साइड में आपको आना है और I agree पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे I agree पर क्लिक करने के बाद आपका इंस्टाग्राम आईडी यहाँ पे बन जाएगा। अगर आपका ईमेल आईडी पे कोई ओटीपी आता है तो ओटीपी आपको डाल देना है, ठीक है। हमसे अभी ओटीपी नहीं मांगा है।
अब यहाँ पर आपको फोटो लगाने के लिए बोला जा रहा है। आप अपने इंस्टाग्राम डीपी में कौन सा फोटो लगाना चाहते हैं, सिंपली ऐड पिक्चर पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आपको चूज फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करना है और गैलरी से कोई भी एक फ़ोटो आपको अपना इंस्टाग्राम के डीपी में लगा देना है। तो यहाँ पे सिंपली हम कोई भी एक फ़ोटो लगा लेते हैं अपने इंस्टाग्राम डीपी पे। फोटो लगाने के बाद सिंपली आपको डन पर क्लिक करना है। यहाँ पे फाइनली आप देख सकते हैं हमारा इंस्टाग्राम का आईडी बन के यहाँ पे रेडी हो गया। स्किप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, फिर से स्किप पर क्लिक करेंगे, फिर से आपको स्किप पर क्लिक करना है और यहाँ पे स्किप पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको जो है फिर से स्किप पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे फाइनली आप देख सकते हैं हमारा इंस्टाग्राम का आईडी यहाँ पर बन के रेडी हो गया। कुछ इस प्रकार से आप भी इंस्टाग्राम का आईडी बना सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी बनाते समय आपसे अगर ओटीपी मांगता है तो आपके मोबाइल नंबर पे मैसेज आएगा। अगर आप जीमेल आईडी से बनाते हैं तो यहाँ पे आपके जीमेल के अंदर ओटीपी आएगा। सिंपली ये वाला कोड आपको डाल देना है। इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।